Okay, so today we are going to start another chapter that is accounting for share capital. ठीक है, तो प्रीवियस क्लास में हमने डिसोल्यूशन कंप्लीट किया था, now accounting for share capital. ठीक है, तो पहले इसका थ्योरेटिकल एस्पेक्ट करेंगे, फिर इसके बाद इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पे हम लोग चलेंगे। ठीक है, बहुत आसान चैप्टर है और वेटेज भी इसका ज्यादा है, ENTRANCE एग्जाम के लिए इसका वेटेज भी ज्यादा है। थ्योरेटिकल क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं, बाकी प्रो राटा और फॉरफीचर से एक आध क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो देखिएगा बेटा वन बाय वन इसकी थ्योरी को पढ़ेंगे, उसके बाद इसके जो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है जिसमें प्रैक्टिकल चीजें हो सकती हैं उन सारी चीजों का डिस्कशन हम लोग करेंगे आज की क्लास में। ठीक है, तो बेटा सबसे पहले देखेंगे ना चैप्टर का नाम क्या है, accounting for share capital. देखो अभी तक जो हमने पढ़ा, अभी तक बेटा हमने shares के बारे में नहीं पढ़ा, यानी कि अभी तक हमने कंपनी के बारे में नहीं पढ़ा था, लेकिन अब हम किसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं, कंपनी के बारे में। अभी तक हमने किसके बारे में पढ़ा था, पार्टनरशिप। ओके, अभी तक हम लोग पढ़कर आए थे बेटा एक टाइप ऑफ बिजनेस था, कौन था, पार्टनरशिप। ठीक है, पार्टनरशिप के रिगार्डिंग हम लोग पढ़कर आए। अब जो हम पढ़ेंगे वो कंपनी से रिलेटेड पढ़ेंगे कि भाई व्हाट इज कंपनी, कंपनी के क्या फीचर्स हैं, टाइप्स ऑफ कंपनीज, है ना, कंपनीज में क्या-क्या होता है, शेयर होल्डर कौन होते हैं, प्रमोटर्स कौन होते हैं, इन सारी चीजों के बारे में हम डिटेल्ड में इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो देखो बेटा चैप्टर कह रहा है यहाँ पे share and share capital, nature and its types. सबसे पहले कह रहा है कि कंपनी की बात करते हैं। कंपनी, देखो कंपनी क्या होती है बेटा, अगर हम बात करें कंपनी का मतलब होता है अगर कोई भी चीज है तो सबसे पहले देखेंगे बेटा वो उसका कोई ना कोई मीनिंग होगा वर्ड का। लाइक यहां कंपनी, तो कंपनी दो वर्ड से मिलकर बनी, कम प्लस पेनीज। ओके, तो कम मींस विद और टुगेदर, कम मींस विद और टुगेदर। ओके, और पेनीज का मतलब होता है बेटा ब्रेड और मील, ब्रेड और मील। बेटा जब हम किसी के साथ मिलकर कुछ खाना पीना शेयर करें, कहते हैं ना कि भाई आओ मुझे यहां तक कंपनी दे दो, है ना, तो कंपनी का मतलब है it is an association of person, यानी कि लोग जुड़ते हैं इसमें। भाई कंपनी में क्या होंगे, एसोसिएट होंगे लोग, लोग जुड़ेंगे। तो यहां पर बेटा इसका मतलब होता है साथ देना। ठीक है, अब क्या होता है company, company is an artificial person. बेटा ये तो कंपनी की जो डेफिनेशन है ये कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग है। किसके अकॉर्डिंग है, कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग। बट जो यहां पर कंपनी का एक्चुअल मीनिंग है बेटा वो होता है साथ देना। ठीक है, अब यहां पर जरा समझेंगे, a company is an artificial person. बेटा कंपनी का एक पर्सन तो है, हम कौन से पर्सन है, we are the natural person, we are the natural person. But company कौन सी पर्सन है, आर्टिफिशियल पर्सन। भाई कंपनी खा नहीं सकती, कंपनी चल नहीं सकती, कंपनी बोल नहीं सकती, बट वी आर नेचुरल, हम खा भी सकते हैं, हम पी भी सकते हैं, हम चल भी सकते हैं, हम घूम भी सकते हैं। बट कंपनी कौन सी पर्सन है, आर्टिफिशियल पर्सन है। कंपनी कौन है, आर्टिफिशियल पर्सन है। क्रिएटेड बाय लॉ, क्रिएटेड बाय लॉ। उसको बेटा किसने बनाया, लॉ ने बनाया। कौन सा लॉ, कंपनी लॉ। कौन सा लॉ, company law. Company law कब आया था, 2013 में। कब आया बेटा? क्या 2013 से पहले कंपनीज थी या नहीं थी?
थी। तो कौन सा एक्ट था पहले? 1956। पहले कौन सा एक्ट था बेटा? 1956, मतलब बिफोर 2013। बेटा 2013 से पहले एक एक्ट था हमारे पास, इसका नाम क्या था? कंपनीज एक्ट 1956, ठीक है, okay. Next, created by law. बेटा अब क्या है, इसको लॉ ने बनाया, यानी कि कोई भी अगर चीज है, अगर जो लॉ ने बनाई है तो बेटा उसको खत्म भी कौन करेगा? लॉ। ओके, जो चीज लॉ ने बनाई है, यानी कि कंपनी को बनाने का एक प्रोसेस है, कंपनी को बनाने का एक वाइड प्रोसेस है, और कंपनी को खत्म करने का भी बेटा क्या होता है, एक वाइड प्रोसेस होगा। यानी कि कंपनी बनी लॉ के अकॉर्डिंग, और ऐसे ही बेटा कंपनी का जब क्या होगा, वाइंडिंग अप होगा, कंपनी का डिसोल्यूशन होगा, कंपनी का लिक्विडेशन होगा, तो वो भी किसके अकॉर्डिंग होगा, लॉ के अकॉर्डिंग। तो यहां क्रिस्टल क्लियर है कि company created by law, company को किसने बनाया, लॉ ने बनाया। Having separate entity, having separate entity, separate entity means बेटा सेपरेट एंटिटी का मतलब है कि कंपनी की अपनी खुद की एक अलग पहचान होती है। एंटिटी मींस क्या होता है, आइडेंटिटी। एंटिटी का मतलब आइडेंटिटी, जिसकी अपनी खुद की एक अलग पहचान होगी उसको हम क्या बोलते हैं, सेपरेट एंटिटी, ठीक है। हर बिजनेस की, लाइक रिलायंस, अब अंबानी के घर में रिलायंस नाम का कोई लड़का कोई लड़की नहीं है, रिलायंस क्या है, एक अपनी कंपनी का नाम है, तो रिलायंस की अपनी क्या एक सेपरेट एंटिटी है, रिलायंस की अपनी क्या एक सेपरेट एंटिटी, ठीक है। With a perpetual succession, with a perpetual succession, perpetual का मतलब होता है बेटा कंटिन्यूअस, परपीचुअल मींस कंटिन्यूअस, यानी कि नए मेंबर आ जाएं कंपनी में, पुराने छोड़कर चले जाएं, मर जाएं, डेथ हो जाए उनकी, तब भी कंपनी चलती रहेगी। जब भी कंपनी क्या होगी, चलती रहेगी। अब क्या मतलब है इसका बताओ, एप्पल कंपनी किसने बनाई? Steve Jobs. स्टीव जॉब्स हयात है या मर गए? है, मर गए ना, हाँ, वफात पा चुके हैं वो, ठीक है, मर गए वो। अब जरा मुझे एक बात बताओ, क्या उनकी कंपनी भी मर गई? एप्पल कंपनी अभी भी जिंदा है ना? हाँ, लेकिन स्टीव जॉब्स के सामने इतनी बड़ी कंपनी नहीं थी जो आज है कंपनी, इतना टर्नओवर स्टीव जॉब्स के सामने नहीं था जितना आज है कंपनी का। तो इसका मतलब क्या है, परपीचुअल सक्सेशन, किसी की भी डेथ, किसी की बर्थ से कंपनी की एग्जिस्टेंस पे कोई भी अफेक्ट नहीं होगा, कंपनी की एग्जिस्टेंस अफेक्ट नहीं होगी। क्लियर है? अगला, एंड अ कॉमन सील, और कंपनी की अपनी क्या होती है बेटा, कॉमन सील। भाई सपोज करो आपको क्या करना है, आपको कोई चेक साइन करके देना है, तो चेक साइन कर के क्या, we are the natural person, तो हम चेक पे अपने क्या कर देंगे, साइन कर देंगे। बट कंपनी भी तो होती है, तो कंपनी साइन कैसे करेगी? स्टैंप लगाती है। क्या लगाती है? स्टैंप। तो इसी को बोलते हैं कॉमन सील। क्या बोलते हैं इसको बेटा? Common seal. कॉमन सील का मतलब होता है ऑफिशियल स्टैंप। तो ये कौन लगाएगा कंपनी के बिहाफ पे? उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। कौन लगाएंगे? Board of directors. तो that is the meaning of a company according to companies act 2013। Clear है यहां तक बेटा? बात सबको समझ में आ गई? ऑनलाइन स्टूडेंट बेटा जल्दी से आप लोग बताओ, यहां तक आप लोग को बात समझ में आ गई?
ठीक है, अब बात करते हैं बेटा कैरेक्टरिस्टिक्स की। किसकी बात करेंगे? कैरेक्टरिस्टिक्स और features of a company. Characteristics और फीचर्स ऑफ अ कंपनी की बेटा बात करते हैं हम लोग, ठीक है। आइए देखते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स को कैसे समझना है, ठीक है। समझेंगे यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स। बेटा हमारे पास एक एक्रोनियम है, हमारे पास एक एक्रोनियम है, ठीक है, staple, S T A P L E, staple, ठीक है। S stands for separate legal entity, separate legal entity. तो अभी अभी क्या मतलब बताया इसका बेटा कि कंपनी की अपनी खुद की क्या होगी, एक सेपरेट आइडेंटिटी होगी, कंपनी अपने नाम से जानी जाएगी। कंपनी का मेंबर कौन है, इट डजंट मैटर, कंपनी के डायरेक्टर्स कौन है, इट डजंट मैटर, कंपनी के प्रमोटर्स कौन है, इट डजंट मैटर। कंपनी की अपनी खुद की क्या होती है, एक अलग पहचान होती है, कंपनी अपने नाम से जानी जाएगी, ठीक है। दूसरा एस से एक और आता है, एस से एक और आता है, separate property and management, separate property and management, okay, separate property and management. अब जरा समझेंगे बेटा एग्जाम्पल में। मान लो एक बच्चा कोचिंग में है, ठीक है, मान लो ये जाफर कोचिंग में है ना। अब इन्होंने कहा, इनसे किसी ने पूछा तुम कहाँ पढ़ते हो, उन्होंने कहा हम वाईएसी में पढ़ते हैं। तो कहते हैं ना जनरली यार ये मेरा स्कूल है, ये मेरी कोचिंग है, ये मेरा ये ऐसा। तो क्या वाकई में ये इनकी कोचिंग है? ये कल को हमसे आके कहना सर ये तो मेरी कोचिंग है, है ना, नहीं हो सकता ना। ये जिस सीट पर यहाँ बैठ रहे हैं डेली, ये एक दिन उठा के ले जाए, बोले सर मैं यहाँ बैठता हूँ, ये मेरी सीट है, है ना, ऐसा थोड़ा ना होता है। तो सेपरेट प्रॉपर्टी एंड मैनेजमेंट का मतलब क्या होता है कि कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो क्या बिल्कुल अलग है, और कंपनी की जो प्रॉपर्टी है वो क्या बिल्कुल अलग है। भाई कंपनी ने अगर किसी पर्सन को लैपटॉप डेस्कटॉप यूज करने के लिए दे दिया, क्या वो उस पर्सन को बिलोंग करता है? नहीं, वो है किसका? कंपनी का है। वो किसका है? कंपनी का। तो सेपरेट प्रॉपर्टी और क्या है? सेपरेट मैनेजमेंट है, ठीक है। एक और आता है बेटा एस से, एक और आता है एस से, स्यू और to be sued, sue और to be sued, sue और टू बी स्यूड का देखो मतलब क्या है बेटा। अगर आपने अमेज़न से कोई परचेस की है, कोई शॉपिंग की है, ठीक है, अगर आपके स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपका सामान नहीं आया, तो आप अगर मान लो उसके अगेंस्ट में कोई एक्शन लेना चाहते हो, तो आप, आप जो है अमेज़न के अगेंस्ट में लोगे या जेफ बेजोस के अगेंस्ट में लोगे? अमेज़न के अगेंस्ट में, ठीक है। क्योंकि बेटा क्या है, स्यू और टू बी स्यूड, अगर कुछ गलत हुआ है वो किसने किया, वो कंपनी की तरफ से आया ना आपके पास, तो आप अगर कोई एक्शन लोगे किसके अगेंस्ट में लोगे? कंपनी के अगेंस्ट में। और अगर कंपनी किसी के अगेंस्ट में लेगी तो किसके नाम से लेगी? अपने नाम से। तो उसको बोलते हैं स्यू और टू बी स्यूड। स्यू का मतलब होता है to file a case, okay, case को फाइल करना। क्लियर हो गया? तो एस से बेटा तीन टर्म होंगी, तीन, कौन कौन सा? Separate legal entity, separate property and management, और स्यू और टू बी स्यूड। बताओ क्लियर है? ठीक है। अगला T, transferability of share, Transferability of shares. बेटा shares is a transferable instrument, एक पर्सन से दूसरे पर्सन को हम shares को क्या कर सकते हैं? ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है, ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ shares. क्लियर इतनी बात? Okay, next A, A stands for artificial person, A stands for artificial person. तो बेटा अभी अभी तो बताया था आपको आर्टिफिशियल पर्सन कि company is an artificial person in the eyes of law, कि कंपनी लॉ की नजर में क्या है? आर्टिफिशियल पर्सन है, ठीक है। नेक्स्ट पी स्टैंड्स फॉर, अभी इसका फीचर बताया था, परपीचुअल सक्सेशन। और परपीचुअल सक्सेशन का मतलब क्या था? Continuous, continuous, okay, company continuously चलती रहेगी, किसी की भी डेथ, किसी की भी बर्थ कंपनी की एग्जिस्टेंस को अफेक्ट नहीं कर सकती है, ठीक है। नेक्स्ट है L stands for limited liability, limited liability, the liability in case of company is limited up to the extent of share holding. बेटा कंपनी के केस में लाइबिलिटी क्या होती है? लिमिटेड होती है। कहां तक लिमिटेड है? अगर आपके पास कंपनी के एक लाख रुपए के शेयर हैं तो आपकी लाइबिलिटी कितनी बनती है? एक लाख रुपए की। कंपनी की कैपिटल भली सौ करोड़, एक हजार करोड़ है, लेकिन आपकी लाइबिलिटी कितनी बनेगी? सिर्फ एक लाख, जितने के shares आपके पास है, ठीक है। Next E stands for existence of common seal, existence of common seal, okay, existence of common seal यानी कि बेटा कॉमन सील यहां पर होगी। अब कॉमन सील क्या है बेटा? कॉमन सील एक तरह के ऑफिशियल सिग्नेचर होते हैं किसके? कंपनी के। जो कंपनी के बिहाफ पे कौन स्टैंप लगाता है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स लगाते हैं, ठीक है। एक और बेटा मैं लिख देता हूं जैसे I, I means incorporation, I means incorporation, या फिर इसका एक और नाम हो सकता है फॉर्मेशन। क्या? फॉर्मेशन। बताओ कंपनी को इनकॉर्पोरेट और फॉर्मेट कौन करता है? प्रमोटर्स। कौन? प्रमोटर्स, ठीक है। Promoters are the first person, okay, जो क्या करेंगे बेटा? कंपनी को क्रिएट करते हैं, इनकॉर्पोरेट करते हैं, ठीक है। जो कंपनी को वजूद में लेकर आते हैं उन पर्सन को हम क्या बोलते हैं? प्रमोटर्स। तो उनकी सर्विसेज के बदले में कभी-कभी कंपनी अपने उन प्रमोटर्स को भी shares इशूड करती है, ठीक है। इसको बोलते हैं shares issued to promoters. जैसे आप पढ़कर आए हो shares issued to vendor, shares ऐसे ही होता है shares issued to promoter. इसके बारे में अभी हम बात करेंगे आगे, ठीक है। बताओ यहां तक बेटा अगर किसी का कोई डाउट है, these are the characteristics और फीचर्स, अगर यहां तक किसी का डाउट है तो पूछ लो। यहां तक किसी स्टूडेंट का कोई डाउट है बेटा, ऑनलाइन ऑफलाइन वाले बच्चे, अगर यहां तक किसी का भी कोई डाउट है तो पहले पूछ लीजिए, उसके बाद फिर हम आगे चलेंगे।
प्रमोटर्स वो पर्सन होते हैं जो कंपनी को बनाने में आइडिया लेकर आते हैं कि भाई कंपनी बनानी है, चलो हम लोग आठ दस लोग मिलकर एक कंपनी बना लेते हैं, तो उन्होंने एक आइडिया क्रिएट किया, डेवलप किया एक आइडिया, तो उन्होंने एक कंपनी बना ली, यानी कि वो प-, पहले पर्सन है जो कंपनी को इनकॉर्पोरेट करते हैं, बनाते हैं कंपनी को, ठीक है। कंपनी में ओनर तो कोई भी हो सकता है। आप अगर रिलायंस के शेयर ले लो, आपने एक शेयर खरीद लिया रिलायंस का, तो आपकी, आप भी ओनर बन गए उसके। अब लेकिन ये नहीं है कि अंबानी को जाकर हटा दो, किसी को, हट, मैं भी ओनर हूं। वो कौन है? इक्विटी शेयर होल्डर है, वो स्टेक होल्डर है, उसका स्टेक लगा हुआ है। आप एक परसेंट, आपके पास एक शेयर है, ठीक, उसके पास इक्यावन परसेंट की होल्डिंग है। अगर मान लो पांच लाख करोड़ की रिलायंस कंपनी है तो ढाई लाख करोड़ से ज्यादा तो उसका है, आपके पास तो रिलायंस का एक ही शेयर है, ठीक है। अब पता चला वहीं पे आप ओनर बनने लगे, ठीक है, क्लियर है। अब मान लो मैंने अपनी कंपनी के shares इशू करे आपको, आपने shares खरीद लिए, बोले यार सर का बिजनेस तो बड़ा प्रॉफिटेबल है, चलो शेयर खरीद लो इनके, तो आप ओनर तो बनोगे लेकिन डिसीजन मेकिंग नहीं होगी आपकी कि सर हर जगह एसी होना चाहिए, सर इसमें अपने एक इसमें ये लगा रखा है पैनल, सारे क्लासरूम में लगवा दो, उसका भी टाइम आता है हर एक चीज का, धीरे धीरे चीजें चेंज होती है ना। ओके, तो बात समझ में आ गई बेटा यहां तक? यहां तक किसी का डाउट है तो पूछो, क्लियर है? परपीचुअल सक्सेशन फिर से रिपीट करते हैं बेटा। परपीचुअल का मतलब होता है कंटिन्यूअस, परपीचुअल का मतलब क्या होता है? कंटिन्यूअस, यानी कि सक्सेशन का मतलब आगे चलना, है ना। सक्सेस, सक्सेशन से ऐसे होता है प्रीडिसेसर और सक्सेसर, यानी कि प्रीडिसेसर कौन? जो हमारे दादा परदादा पीछे छूट गए, है ना। आगे क्या है? सक्सेसर, है ना। अब जैसे मेरी शादी होगी, मेरे बच्चे होंगे, तो क्या है? सक्सेसर, यानी कि परपीचुअल सक्सेशन। तो कंटिन्यूअस सक्सेशन है कंपनी का, कि कंपनी के अंदर कोई भी, किसी की भी बर्थ, किसी की भी डेथ कंपनी को अफेक्ट नहीं कर सकती। कंपनी एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। लाइक एक टर्म पढ़ी थी class 11 में, गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट, ऐसा कुछ सुना था गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट? कितने बच्चों ने सुना है? एक दो तीन चार बस, और बाकी, बाकी लोगों ने पांच है। गोइंग कंसर्न अब्दुल्ला आपने सुना है? अच्छा, क्या मतलब निकलता होगा इसका गोइंग कंसर्न का? अच्छा सर देखो, इसमें गो के आगे आईएनजी फॉर्म लग गई एक तो, और हमारी इंग्लिश वैसे भी कमजोर है, है ना। तो गोइंग कंसर्न का मतलब क्या है बेटा? बिजनेस का एक कॉन्सेप्ट है, the life of the business is infinite. Business की लाइफ क्या होती है? अच्छा, कोई नई शॉप खोल रहा है कोई, ठीक है, कोई गारमेंट्स की शॉप है, शूज की शॉप है, या कोई रेस्टोरेंट खोल रहा है, तो उससे आप क्या पूछोगे, भाई यार अपना बिजनेस कब बंद करोगे आप? क्या ये पूछा जाता है उससे? अच्छा बिजनेस कब तक चलाते रहोगे आप? मतलब चलेगा कैसे, खुद तो चलता है नहीं, वहीं रख-, खड़ी रहेगी दुकान तो आपकी दस पंद्रह बीस साल, प्रॉफिटेबल होगा। जब तक प्रॉफिट देगा धंधा तब तक आप धंधे को चलाते रहोगे। जिस दिन धंधे ने प्रॉफिट देना बंद कर दिया, कुछ टाइम तक तो आप कोशिश करोगे ओके, उसके बाद अगर आप अपनी कॉस्ट को रिकवर नहीं कर पा रहे तो आप बिजनेस को क्या कर दोगे, बंद कर दोगे। अब आप किसी से पूछो भाई कब बंद करोगे दुकान, बोले रात में बंद करूंगा मैं तो। वो परमानेंटली बात नहीं कर रहा, वो तो रात में बंद करके जाएगा, उसके बाद जिन्नात नहीं आते सामान लेने रात में भी, तो रात में भी खोल के बैठेगा वो, ठीक है। अब समझो जरा, तो गोइंग कंसर्न का मतलब क्या है, the life of the business is infinite और इंडेफिनिट। तो अब इनफाइनाइट लाइफ है तो इसलिए हम नहीं बता सकते कि बिजनेस कितना लंबा चलेगा। बेटा आज से 100 साल पुराने भी बिजनेस चल रहे हैं, ठीक है, 100 साल पुराने भी बिजनेस चल रहे हैं, कंपनी 100 साल पुरानी है, लेकिन उनको बनाने वाले तो गुजर गए, लेकिन कंपनी आज भी चल रही है। That is called perpetual succession, ठीक है बेटा, क्लियर है सना? मतलब यहां तक बेटा अब किसी को डाउट है कोई इन फीचर्स में, किसी का कोई दिक्कत? क्लियर है ना सब? ठीक, चलो आइए हम नोट्स पे चलते हैं अपने कि भाई नोट्स में हमारे पास क्या बातें दे रखी हैं, ठीक है। तो इसका स्टेपल एक एक्रोनियम है बेटा, वो ध्यान रखना आप, ठीक है। अब देखो यहां पर जो मैंने सबसे लास्ट में लिखा था, देखो वो सबसे पहले है, देखो क्या लिखा हुआ है, द सर्टिफिकेट। देखो क्या लिखा हुआ है बेटा, the certificate of incorporation of a company is issued by the registrar of the companies. बेटा कंपनी को इनकॉर्पोरेशन का सर्टिफिकेट किससे मिलेगा? रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज से। जैसे एएमयू है या और अदर यूनिवर्सिटीज हैं, उनमें क्या होता है, एक रजिस्ट्रार, जैसे होता है वाइस चांसलर, चांसलर, रजिस्ट्रार, है ना। तो बेटा ऐसे ही कंपनी का कौन होता है? रजिस्ट्रार होता है, ठीक है, जिसको बोलते हैं आरओसी। क्या बोलते हैं? आरओसी, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज। बताओ क्लास एट्थ या नाइन्थ में, हाँ एट्थ नाइन्थ की बात होगी, केमिस्ट्री में एक टर्म थी नॉमेनक्लेचर, पढ़ा है नॉमेनक्लेचर? क्या होता था नॉमेनक्लेचर? टू क्लोरोमिथाइल नाम देते थे ना एलिमेंट को, टू क्लोरोब्यूटेनेल, इस तरीके से नाम देते थे आप, ठीक है। तो बेटा यहां पर भी वो पंडित बने थे आप वहां पर, क्योंकि आपने वहां पर सबको नाम दिया था। ऐसी बेटा कंपनी को नाम कौन देता है? कंपनी का नामकरण कहां से होगा? आरओसी, यानी कि उसको क्या बोलते हैं? रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज। आपने अपनी कंपनी कोई बनाई, ठीक है, आपने उसका नाम कुछ भी रखा, एक्स वाई जेड मान लो नाम रखा, तो बेटा ये एक्स वाई जेड नाम पहले कहां जाएगा? आरओसी के पास। वो चेक करेगा इस नाम की कोई कंपनी, इससे मिलती जुलती कोई कंपनी है या नहीं है, तभी आपको क्या होगा, उसका इनकॉर्पोरेशन का क्या मिलेगा? सर्टिफिकेट मिलेगा। जब भी क्या मिलेगा? सर्टिफिकेट। ऐसे तो फिर रिलायंस नाम की कंपनी मैंने भी बना दी, ठीक है, अब कोई वाईएसी yasir Ali classes नाम की कोई कंपनी नहीं बना सकता, क्योंकि ऑलरेडी वो क्या है, exist, it is also private company. अगर आप सर्च करोगे तो yasir Ali classes क्या है, प्राइवेट कंपनी है। तो बेटा यहां पर क्या होता है, कौन इशूड करता है certificate? Registrar of companies. As per procedure guideline given in the Companies Act, the law consider a company as an artificial legal person. तो बेटा ऐसे ही इसको लॉ ने क्या कंसीडर कर लिया कंपनी को? Artificial legal person. लीगल क्यों? Because it is lawful. Okay, legal का मतलब क्या होता है? लॉफुल, यानी कि जहां पर क्या हुआ, लॉ को फॉलो किया, तो उसको क्या बोलेंगे हम? लीगल, ठीक है। अगला, a company is a separate legal entity from its owner, और ओनर कौन होते हैं? शेयर होल्डर, यानी कि शेयर होल्डर अलग है और कंपनी क्या है? अलग है, दोनों चीज क्या है? सेपरेट है, दोनों क्या है? सेपरेट।
ठीक है। A company has perpetual existence, यानी कि not affected by the death, किसी की भी डेथ, लूनेसी यानी कि किसी का भाई पागलपन, ठीक है, और इंसॉल्वेंसी यानी कि अगर कोई क्या हो गया, इंसॉल्वेंट हो गया, of its share holder, it can be wounded up only by the law. क्यों होगा बेटा? क्योंकि इसे किसने क्रिएट करा था? लॉ ने, और इसको डिस्ट्रॉय भी कौन करेगा, खत्म भी कौन करेगा? लॉ। वाइंड अप भी कौन करेगा? लॉ करेगा, ठीक है। क्या लिखा हुआ है? कोर्ट और रजिस्ट्रार, है ना। अगला, every company has its common seal, हर कंपनी की अपनी क्या होती है बेटा? कॉमन सील, यानी कि क्या? ऑफिशियल सिग्नेचर, ठीक है। अगला, the share holders of the company is transferable subject, यानी कि बेटा क्या है? Example, some conditions for a private company. बेटा shares को आप क्या कर सकते हो? ट्रांसफर, लेकिन ये कंडीशन क्या है? अप्लाई नहीं होगी कहां पर? प्राइवेट कंपनी के केस में, वो भी हम आगे पढ़ेंगे। अगला, the company is managed by the board of directors, the directors are the representative of the share holder, यानी कि क्या owner. So management and ownership are separate in company organisation. अगला, the liability of share holder is हाँ up to the nominal price of share subscribed by the one, यानी कि जितने जितने के लिए सब्सक्राइब किया होगा, यानी कि आपने अगर 1 लाख के शेयर सब्सक्राइब किए तो आपकी लायबिलिटी कितनी होगी? 1 लाख रुपए की होगी, ठीक है। बताओ इतनी बातें समझ में आ गई बेटा? यहां तक किसी को भी इफ बट है तो बताओ, क्लियर है सबको? कोई डाउट तो नहीं है? ऑनलाइन वाले स्टूडेंट बेटे जल्दी से बताएं, कोई डाउट तो नहीं है किसी को? फिर हम चलेंगे टाइप्स ऑफ कंपनीज पर। टाइप्स ऑफ कंपनीज, कोई दिक्कत?
कंपनी को जो रजिस्टर्ड करवाते हैं उसमें पैसा वैसा भी लगता है?
जी लगता है सर,
तो हर साल या फिर एक ही बार जाता है?
नहीं रजिस्टर करने के तो एक ही बार पैसे लगेंगे, बाकी तो फाइलिंग होती है। अब जैसे इनकम टैक्स रिटर्न प्रिपेयर करते हैं लोग बाग, तो हर साल उसकी भी फीस लेता है अकाउंटेंट, तो कुछ लीगल फीस है वो तो जाएगी हर साल, ठीक है। चलो अब बात करते हैं बेटा कंपनीज की, है ना, टाइप्स ऑफ कंपनीज। देखो टाइप्स ऑफ कंपनीज में बेटा सबसे पहला क्या नजर आ रहा है आपको? प्राइवेट कंपनी। अब देखो नाम से पता चल रहा है, यानी कि प्राइवेट का मतलब क्या है, कुछ यहां पर लिमिटेशन जरूर होंगी, यानी कि ये पब्लिक की बात नहीं चल रही, यानी कि पब्लिक कंपनी में क्या है, हर कोई पैसा लगा सकता है, बट प्राइवेट कंपनी में हर कोई पैसा नहीं लगा सकता, यानी कि नाम ही इसका प्राइवेट है, ठीक है। अब देखो बेटा यहां पे क्या है, सेक्शन 2 क्लॉज 68, ये इसको, ये कोई रेलेवेंट पॉइंट नहीं है, यानी कि लॉ वाले स्टूडेंट्स के लिए होता है, है ना। तो बस ध्यान रखो कि प्राइवेट कंपनी कौन से सेक्शन में, सेक्शन 2, और ये इसको क्या बोलेंगे 68 जो उसको clause of companies act 2013 defines a private company means a company which has a minimum paid up share capital of rupees 1 lakh, but ये क्लॉज अब हटा दिया गया है, ठीक है, ये क्लॉज बेटा अब है नहीं, okay. And which by articles of association, बेटा इसको मैंने इसलिए लिखा हुआ है यहां पे क्योंकि कभी-कभी एएमयू में या और अदर यूनिवर्सिटीज में पुराने प्रोफेसर से तो पुरानी किताब से कभी भी क्वेश्चन बना देते हैं, ठीक है, तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, इसलिए यहां पे दे रखा है कि पहले प्राइवेट कंपनी की मिनिमम share capital कितनी होती थी, 1 लाख रुपए, बस इतना ध्यान रखना है आपको, ओके।
And which by articles of association. बेटा कंपनी के दो चार्टर होते हैं जिसको हम बोलते हैं एमओए और एओए। एमओए क्या होता है? Memorandum of association. And AOA क्या होता है? Articles of association. These are the two charters of the company. ये बेटा कंपनी के क्या होते हैं? दो चार्टर, यानी कि जिसके जैसे एक इंटरनली डील करता है और एक क्या करेगा? एक्सटर्नली डील करेगा। एक इंटरनल अफेयर्स को चेक करेगा और एक एक्सटर्नल अफेयर्स को चेक करेगा, ठीक है। अब यहां पे कह रहा है क्या क्या बातें हैं प्राइवेट कंपनी में। Restrict the right to transfer it shares. देखो बेटा अभी अभी जब हम पढ़ रहे थे ना shares is a transferable instrument, फिर ब्रैकेट में देखा था कि प्राइवेट कंपनी में चीज नहीं होगी। बेटा प्राइवेट कंपनी में हम shares को ट्रांसफर नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि उसमें हर कोई शेयर होल्डर नहीं हो सकता। उसमें एक रेस्ट्रिक्शन है कि मैक्सिमम कितने लोग हो सकते हैं, ठीक है। Limits the number of its member, कितना बेटा? कितना? 200। कितने लोग हो सकते हैं? 200 मैक्सिमम है। मैक्सिमम कितने? 200। और मिनिमम कितने? 2। मिनिमम कितने बेटा? 2। प्राइवेट कंपनी में मैक्सिमम कितने मेंबर? 200। मिनिमम कितने? 2। यानी कि कोई भी दो लोग मिलकर क्या बना सकते हैं? प्राइवेट कंपनी को बना सकते हैं। अब हमारी जो प्राइवेट कंपनी है इसे दो लोगों ने मिलकर बनाया, ठीक है। एक तो हम हो गए, है ना, एक हो गई अनम मैम, ओके, ठीक है। अब एटी आप नहीं समझोगे, वाई ये समझ गए नहीं समझे? हाँ, यासिर अली, एटी अनम तबस्सुम, ठीक है, ओके। तो बेटा ये दो डायरेक्टर्स हैं जिन्होंने किसको बनाया? वाईएसी प्राइवेट लिमिटेड को, ठीक है। अब देखो जरा बेटा एक और बात पता चलेगी, यानी कि जो प्राइवेट कंपनी है उसका नाम में क्या आता है? पीवीटी एलटीडी। क्या आएगा? PVT LTD. Okay, the name of the private company must be end with the word private limited, यानी कि पीवीटी और एलटीडी। अच्छा, रिलायंस का नाम क्या है पूरा? हाँ, A R I L, Reliance India limited. क्या इसके नाम के आगे प्राइवेट आया? नहीं, इसका मतलब ये प्राइवेट कंपनी नहीं है। तो ये कौन सी कंपनी होगी? पब्लिक कंपनी। कौन सी होगी? क्योंकि आप उसमें पैसा लगा सकते हो, ठीक है। बात समझ में आ गई नहीं आ गई, है ना। अगला क्या कह रहा है? Prohibits any invitation to public to subscribe for any securities. यानी कि बेटा यहां पे क्या रेस्ट्रिक्शन है कि कोई भी पब्लिक यहां पर सिक्योरिटीज के लिए सब्सक्राइब नहीं कर सकती, यानी कि एक रेस्ट्रिक्शन लगी हुई है कि हर कोई पैसा नहीं लगा सकता। अब बताओ, जब आपके यहां कोई शादी होती है तो कोई भी आ जाता है शादी में आपके यहां, क्या देते हो आप उसको? कार्ड इनविटेशन। क्या देते हो? Card invitation. ओके, फिर उसमें दे रखा होता है कि भाई आप उनको बड़े प्यार से बुला रहे हो, फिर कार्ड देते में भी आप कह के आते हो कि याद रखना भाई आना जरूर है आपको, ठीक है। ऐसे ही बेटा कंपनी भी इनवाइट करती है, कंपनी भी क्या करती है? लोगों को इनवाइट करती है कि आओ हमारे साथ पैसा लगाओ, हमारा ये विजन है, हमारा ये मिशन है, हम ऐसा काम करते हैं और इतना पैसा आपको कमा के दे सकते हैं। तो जब कंपनी इनवाइट करती है तो एक डॉक्यूमेंट होता है, और बताओ उस डॉक्यूमेंट का नाम क्या है? प्रोस्पेक्टस। क्या नाम होता है बेटा उसका? प्रोस्पेक्टस, ठीक है। इनविटेशन, किसको इनविटेशन दिया जाता है? पब्लिक को। किस चीज के लिए? To subscribe the shares. Shares के लिए क्या करना? सब्सक्राइब करना। तो वो डॉक्यूमेंट कौन सा होता है? प्रोस्पेक्टस।
क्या प्राइवेट कंपनी हर किसी को दे सकती है? नहीं। तो यानी कि प्राइवेट कंपनी के पास प्रोस्पेक्टस नाम की कोई चीज नहीं होती। ये किसके पास होगा? सिर्फ पब्लिक कंपनी के पास। तो प्रोस्पेक्टस किसके पास होता है? सिर्फ पब्लिक कंपनी के पास। But private company does not have any prospectus, यानी कि उसके पास कोई भी प्रोस्पेक्टस नहीं होता। अब प्रोस्पेक्टस समझ में आ गया क्या होता है? ठीक है, इनविटेशन टू ऑफर, यानी कि किसको ऑफर दिया जा रहा है? पब्लिक को। किस चीज के लिए? For subscription of shares, shares को सब्सक्राइब करने के लिए। बताओ क्लियर है? यहां तक कोई डाउट है बेटा किसी का? ठीक है, अब देखो, अब आता है पब्लिक कंपनी। ठीक है, पब्लिक कंपनी क्या है? जो प्राइवेट नहीं है वो पब्लिक कंपनी है। ऐसी डेफिनेशन किताबों में भी है। देखो क्या दे रखा है, अकॉर्डिंग टू सेक्शन 2, ये क्या है, clause 71 of the Companies Act 2013, a public company means a company which is not a private company. Okay बेटा, पब्लिक कंपनी कौन सी होगी? जो प्राइवेट नहीं है। तो यानी कि मैंने बताया था पुराने लॉ में, पुरानी बुक किताबों में हमारे पास प्राइवेट कंपनी की रेस्ट्रिक्शंस थी, मतलब मिनिमम share capital कितनी होनी चाहिए थी उसमें? 1 लाख, है ना। अब देखो यहां पे क्या रखा है, has a minimum paid up share capital of कितना? 5 लाख। कितना? 5 लाख, यानी कि कम से कम कितनी होगी? 5 लाख। बेटा ये भी पुराना लॉ है, ये भी क्या है, पुरानी बातें दे रखी हैं। ओके, नई एक्ट में यानी कि नई डेफिनेशन में ये 1 लाख 5 लाख का कोई भी क्लॉज नहीं है। ये मैंने सिर्फ यहां इसलिए डाला है ताकि कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया था पुरानी चीजें भी, तो इसलिए प्राइवेट कंपनी की मिनिमम share capital कितना? 1 लाख, और मैक्सिमम और पब्लिक कंपनी का मिनिमम कितना? 5 लाख। ठीक है, और higher capital as may be prescribed a private company which is a subsidiary of a company not being a private company shall be deemed a public company. अभी इंग्लिश में क्या बातें दे रखी है वो जरा समझेंगे। बेटा दो तरह की कंपनीज और होती है हमारे पास, एक होती है होल्डिंग कंपनी और एक होती है सब्सिडरी कंपनी। एक होल्डिंग और दूसरा सब्सिडरी कंपनी। बताओ कोई डिफाइन कर सकता है होल्डिंग और सब्सिडरी कंपनी कौन सी होती है? और कोई इनके अलावा, प्रिंजल के अलावा?
त्रिजल T R I J L
त्रिजल, त्रिजल। तुम्हारा कोई निकनेम है घर पे?
वाशनी वाशनी
है? नहीं, निकनेम ये तो सरनेम हो गया।
तीर्थ।
तीर्थ, हाँ ये सही है।
ये सही है।
हाँ हाँ जी बताओ कोई? नो वन है? पूछा क्या था मैंने? होल्डिंग और सब्सिडरी कंपनी।
सर होल्डिंग का तो पता नहीं, लेकिन सब्सिडरी पता।
हाँ बताओ, मतलब सब्सिडरी कंपनी वो जो सबसे डर गई है ना, सब्सिडरी।
तो सब्सिडरी वो है जो होल्डिंग नहीं है।
अरे वाह, सब्सिडरी वो है जो होल्डिंग नहीं है और होल्डिंग वो है जो सब्सिडरी नहीं है। वाह,
तो सब्सिडरी कंपनी होल्डिंग का ही पार्ट
हाँ बताओ त्रिजल बताओ,
सर सब्सिडरी कंपनी मतलब जो चाइल्ड कंपनी है, मतलब मींस जैसे कॉन्ग्लोमेरेट कंपनीज होती हैं, वो एक फादर कंपनी होती है, उसकी कई सारी सब्सिडरीज होती हैं, मतलब कई सारी ब्रांचेस होती हैं।
वो उनको बोलते हैं पेरेंटल कंपनी। हाँ अब लाइक देखो सब्सिडरी और होल्डिंग कंपनी बेटा कौन सी है समझ लो, ठीक है, इन्होंने सही बताया वैसे।
पेरेंटल कंपनी।
देखो हमारे पास लाइक एक है फ्लिपकार्ट, है ना, फ्लिपकार्ट, मान लो फ्लिपकार्ट ने बेटा एक कंपनी में पैसा लगा दिया, मिंत्रा में, 50% से ज्यादा, कितना? 50% से ज्यादा किसमें लगा दिया? मिंत्रा में, और लगाया हुआ है पैसा, ठीक है। तो फ्लिपकार्ट ने लगाया, तो बताओ फ्लिपकार्ट कौन सी कंपनी कहलाएगी, होल्डिंग या सब्सिडरी? होल्डिंग, यानी कि जिस कंपनी ने दूसरी कंपनी में 50% से ज्यादा का स्टेक लगा दिया तो वो कंपनी कौन सी हो गई? होल्डिंग कंपनी। यानी कि अब मिंत्रा को होल्ड कौन करेगा? फ्लिपकार्ट। अगर मिंत्रा के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स सही से काम नहीं कर रहे तो बेटा मिंत्रा के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को अपॉइंट और रिमूव करने की पावर किसके पास है अब? फ्लिपकार्ट के पास, ठीक है। तो फ्लिपकार्ट इसकी कौन सी कंपनी कहलाएगी? सब्सिडरी। कौन सी? Subsidiary company. और फ्लिपकार्ट कौन सी कंपनी यहां पे? होल्डिंग कंपनी, ठीक है। तो होल्डिंग और सब्सिडरी में डिफरेंस समझ में आया। अब मिंत्रा ने मान लो किसी और कंपनी में, कोई एक्स वाई जेड कंपनी है, इसमें पैसा लगा रखा है, किसमें? एक्स वाई जेड में पैसा लगा रखा है 50% से ज्यादा, तो मिंत्रा कौन सी कंपनी होगी वहां पे? होल्डिंग। और ये कौन सी हो गई? सब्सिडरी। तो इसका मतलब ये बेटा, तो ये जो है एक्स वाई जेड किसकी भी सब्सिडरी मानी जाएगी? फ्लिपकार्ट की भी। किसकी भी मानी जाएगी? फ्लिपकार्ट की। हालांकि फ्लिपकार्ट ने इसमें पैसा नहीं लगाया, इसमें पैसा किसका है? मिंत्रा का। लेकिन मिंत्रा में 50% से ज्यादा के शेयर किसके? किसके? फ्लिपकार्ट के। तो बेटा फ्लिपकार्ट जो है बाय डिफॉल्ट इसकी होल्डिंग और ये एक्स वाई जेड इस फ्लिपकार्ट की क्या मान ली जाएगी? सब्सिडरी मान ली जाएगी। डीम्ड का मतलब होता है, देखो क्या लिखा हुआ है, शैल बी डीम्ड। डीम्ड का मतलब होता है मान लेना। डीम्ड का मतलब क्या होता है? मान लेना। ऐसा माना जाएगा कि अगर किसी होल्डिंग की कोई सब्सिडरी है, आई रिपीट, अगर किसी होल्डिंग कंपनी की क्या है कोई सब्सिडरी कंपनी, और उस सब्सिडरी कंपनी की भी क्या है एक सब्सिडरी कंपनी है, तो बाय डिफॉल्ट क्या होगा, जो सब्सिडरी की भी सब्सिडरी है वो किसकी सब्सिडरी भी मानी जाएगी? होल्डिंग की सब्सिडरी मानी जाएगी। क्लियर? ओके, हाँ बोलो।
सर जैसे फ्लिपकार्ट की कोई और कंपनी है तो वो भी उसकी सब्सिडरी मानी जाएगी।
बिल्कुल ठीक है, क्लियर होगी इतनी बात। तो सब्सिडरी कंपनी और होल्डिंग कंपनी का मतलब क्या बेटा, अगर कोई भी कंपनी किसी दूसरी कंपनी में क्या लगा दे, 50% से ज्यादा का स्टेक लगा दे, तो उस कंपनी को हम क्या बोलेंगे? होल्डिंग कंपनी। और जिस कंपनी में लगाया वो कंपनी कौन सी होगी? सब्सिडरी कंपनी। ठीक है, क्लियर है। चलो अब आता है ओपीसी, वन पर्सन कंपनी। लेकिन वन पर्सन कंपनी से पहले बेटा एक दो चीजें और डिस्कस करेंगे, वो देखिएगा। देखो एक दो चीज बेटा ये है हमारे पास, यहां पर हम समझेंगे। जैसे अभी मैंने प्राइवेट कंपनी की बात की थी, ठीक है, प्राइवेट कंपनी, तो प्राइवेट कंपनी में बेटा ध्यान दो, डायरेक्टर्स की अगर बात करेंगे, डायरेक्टर्स, तो बेटा मिनिमम डायरेक्टर की अगर बात करें, मिनिमम डायरेक्टर बेटा प्राइवेट कंपनी में कितने हो सकते हैं? दो, ठीक है, प्राइवेट कंपनी में दो मिनिमम डायरेक्टर्स। अगर हम बात करें पब्लिक कंपनी की, पब्लिक कंपनी, बेटा पब्लिक कंपनी में बताओ मिनिमम डायरेक्टर कितने हो सकते हैं?
चार।
तीन। कितने हो सकते हैं मिनिमम डायरेक्टर? तीन। मैं मेंबर की बात नहीं कर रहा, किसकी बात कर रहे हैं? डायरेक्टर्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। चाहे प्राइवेट कंपनी हो, ओके, प्राइवेट में कितने? दो, और पब्लिक में कितने? तीन। अब बात करते हैं मैक्सिमम डायरेक्टर की, किस, किसकी? मैक्सिमम डायरेक्टर। तो बेटा कंपनी कोई भी हो, मैं कह रहा हूँ कंपनी कोई भी हो, उसमें मैक्सिमम डायरेक्टर की संख्या कितनी हो सकती है? कितने हो सकते हैं? पंद्रह। किसी भी कंपनी में मैक्सिमम डायरेक्टर कितने हो सकते हैं बेटा? पंद्रह। क्या पंद्रह से ज्यादा हो सकते हैं? Yes and no, the answer is yes. पंद्रह से ज्यादा भी हो सकते हैं। कंपनी में डायरेक्टर मैक्सिमम कितने होंगे बेसिकली? पंद्रह। अगर कंपनी को जरूरत है तो ये पंद्रह से ज्यादा भी हो सकते हैं। क्या होगा बेटा? कंपनी के ओनर से, कंपनी के ओनर से परमिशन लेनी पड़ेगी। किससे परमिशन लेनी पड़ेगी? ओनर। और बताओ कंपनी में ओनर कौन होते हैं?
जिसके फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा
अरे भैया शेयर होल्डर। कौन होते हैं ओनर? शेयर होल्डर, ठीक है।
नहीं तो ओनर एक की बात हो रही है। ओनर तो एक की बात हो रही है।
ओनर एक मतलब मैंने कहा अगर आपके शेयर, अगर आपने एक शेयर भी ले रखा है तो आप भी ओनर कहलाओगे कंपनी में, ठीक है। वो स्टेक होल्डर्स होते हैं जिनका स्टेक है।
ये परमिशन लेगा कौन?
तो मैं बता रहा हूँ अभी बेटा, अब देखो मैंने कहा पंद्रह डायरेक्टर से ज्यादा हो सकते हैं किसी भी कंपनी में। क्या लेना पड़ेगा आपको? एक परमिशन। किससे? ओनर से। ओनर का मतलब किससे बेटा? फिर इनकी एक मीटिंग होती है, इनकी क्या होगी? एक मीटिंग। और बेटा उस मीटिंग को हम बोलते हैं, उसमें लिया जाता है एक स्पेशल रेजोल्यूशन। क्या? स्पेशल रेजोल्यूशन, और उसको बोलते हैं एनुअल जनरल मीटिंग। जहाँ पर ये रेजोल्यूशन पास होगा उसको क्या बोलते हैं? एजीएम, एनुअल जनरल मीटिंग। और एनुअल जनरल मीटिंग में कौन बैठते हैं? शेयर होल्डर्स। कौन बैठते हैं? शेयर होल्डर्स। उनसे क्या ली जाती है? एक स्पेशल परमिशन, एक स्पेशल अप्रूवल ली जाती है कि भाई हमें अपने नंबर ऑफ डायरेक्टर्स की क्या करना पड़ेगा? इंक्रीज करना पड़ेगा। तो क्या हम ऐसा कर सकते हैं? तो बेटा स्पेशल रेजोल्यूशन में क्या होगा, वहाँ पर शेयर होल्डर्स अपना वोट कास्ट करेंगे, वो फेवर वाले भी होंगे उसमें, अगेंस्ट वाले भी होंगे। अगर फेवरेबल वोट ज्यादा है, ओके, फेवरेबल वोट क्या है? ज्यादा, तो बेटा वो रेजोल्यूशन क्या हो जाएगा? पास। और स्पेशल रेजोल्यूशन पास करने के लिए जो आपको वोट चाहिए वो होता है थ्री फोर्थ। कितना? थ्री फोर्थ, यानी कि हर चार में से तीन लोग आपके सहमत में होने चाहिए। यानी कि अगर मैं परसेंटेज में बात करूँ तो कितना? पिचहत्तर परसेंट। कितना? पिचहत्तर परसेंट। कम से कम सेवेंटी फाइव परसेंट लोग आपके फेवर में होने चाहिए, तभी वो चीज क्या हो पाएगी, आगे पास ऑन हो पाएगी। इसके अलावा वो क्या हो जाएगा? रिजेक्ट हो जाएगा, यानी कि वो रेजोल्यूशन पास नहीं होगा। तो कितनी मेजोरिटी चाहिए? थ्री फोर्थ मेजोरिटी चाहिए होती है। एंड इन लॉ, लॉ में इसको बोलते हैं कोरम। क्या बोलते हैं? कोरम। तो पूछा जाता है कभी-कभी, जैसे आप अभी C A, C S, C M A अगर ऐसे एग्जाम देते हो, बोले कितना कोरम रिक्वायर्ड होता है, तो कोरम का मतलब होता है minimum members required, minimum members required. तो कितनी मेजोरिटी चाहिए होती है? थ्री फोर्थ। थ्री फोर्थ का मतलब परसेंटेज में कितना? सेवेंटी फाइव परसेंट। ओके, फ्रैक्शन में थ्री बाय फोर, परसेंटेज में कितना हो जाएगा वो? पचहत्तर परसेंट। और इस टर्म को हम क्या बोलते हैं? कोरम। के मिनिमम मेंबर्स जो रिक्वायर्ड है उसको हम क्या बोलेंगे? कोरम।
कोरम की स्पेलिंग क्या होती है?
Q U O R U M, quorum.
बताओ क्लियर है इतना?
और सर इसका मीनिंग क्या बताया था?
मिनिमम मेंबर्स रिक्वायर्ड, ठीक है, मिनिमम मेंबर्स। बताओ बेटा इतनी बात क्लियर है? और मुझे नहीं लगता ये बात आपने ट्वेल्थ में सीखी होगी, ठीक है, जनरली किताबों में भी नहीं है इलेवन ट्वेल्थ की, इसलिए टीचर्स भी नहीं बताते, ठीक है। क्लियर इतनी बात? यहां तक कोई दिक्कत? ओके, तो कुछ चीजें अब ये आपके एग्जाम से रेलेवेंट नहीं है, बट क्या है जब ये चीज कंपनी के अंदर है तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, क्लियर है? यहां तक कोई डाउट हो तो पूछो। ओके, तो बेटा दो तरह की कंपनी देख ली हमने, कौन कौन सी? प्राइवेट और पब्लिक। मतलब प्राइवेट में मिनिमम कितने लोग चाहिए? दो, ओके, और मैक्सिमम कितने? दो सौ, है ना। और दूसरा पब्लिक कंपनी के मिनिमम नहीं बताया मैंने, पब्लिक कंपनी में मिनिमम होते हैं सात। बेटा पब्लिक कंपनी में मिनिमम कितने लोग चाहिए बनाने के लिए? सात लोग चाहिए, और मैक्सिमम कितने? अनलिमिटेड। मैक्सिमम कितने? अनलिमिटेड लोग चाहिए होंगे मैक्सिमम, ठीक है। अब देखो अभी हमने एक फीचर पढ़ा था कंपनी का, कौन सा? सेपरेट लीगल एंटिटी। कौन सा? सेपरेट लीगल एंटिटी। ये कॉन्सेप्ट बताओ कहां से आया? कहीं से तो आएगा कोई ना कोई कॉन्सेप्ट। सेपरेट लीगल एंटिटी का कॉन्सेप्ट कंपनी के केस में कहां से आया बताओ, कहां से आया बेटा ये
Companies Act. Companies Act
बताइए जल्दी से।
Companies.
सेपरेट लीगल एंटिटी का कॉन्सेप्ट कहां से और कैसे आया? बेटा हमारे पास एक केस है, है ना, वो केस है लंदन का, ठीक है, और उस केस का नाम है Solomon versus Solomon company limited. सुना है कभी इस केस का नाम? कभी सुना है? है? अच्छा, एक बच्चे ने बोला सुना है। सुना सुना है या सुना सुना है? केस सुना सुना लागे रे, हैं जी, किसको सुना सुना लागे बताओ? सुना है नहीं सुना? हाँ हमजा, क्या सुना तुमने? क्या सुना है बताना? बस यही सुना है तो सुना दो यार इसे पूरा।
अरे।
देखो बेटा केस क्या है, ये केस है लंदन का। Solomon was the boot manufacturer. Solomon क्या था? एक बूट मैन्युफैक्चरर था which is lived in London. कहां रहता था जो? लंदन में रहता था और वो बूट मैन्युफैक्चरर था। उसने एक अपनी पब्लिक कंपनी बनाई। क्या बनाई? एक पब्लिक कंपनी। यानी कि देखो इसका नाम क्या है? लिमिटेड है, कहीं प्राइवेट लिमिटेड नहीं है, तो कौन सी कंपनी हो गई है? पब्लिक कंपनी। तो बताओ पब्लिक कंपनी को बनाने के लिए मिनिमम कितने लोग चाहिए? सात। तो इसने सात लोग बनाए, यानी कि एक तो खुद सोलोमन, एक उसकी वाइफ, ठीक है, ये दो लोग, पाँच उनके चाइल्ड, कितने लोग हो गए? सात। तो इन्होंने कौन सी कंपनी बना ली? एक पब्लिक कंपनी बना ली। अब पब्लिक कंपनी बनाने के बाद, पब्लिक कंपनी बनाने के बाद बेटा क्या हुआ, इस सोलोमन ने, इस सोलोमन ने अपनी ही कंपनी को एक लोन दे दिया। क्या दे दिया? एक लोन। पहले तो बताओ, क्या ये अपनी कंपनी को लोन दे सकता है, नहीं दे सकता? दे सकता है, ठीक है, ओके, लोन दे दिया। अब जब लोन दिया, थोड़ा लोन देने के बाद वो जो लोन था वो सिक्योर्ड लोन था। कौन सा लोन? सिक्योर्ड लोन। बेटा सिक्योर्ड लोन की खास बात है कि जब भी कंपनी का लिक्विडेशन होगा, जब भी कंपनी का वाइंडिंग अप होगा, तो सबसे पहले रीपेमेंट किसका होगा? सिक्योर्ड वालों का। किसका होगा? सिक्योर्ड वालों का। अब सोलोमन ने ऐसा प्रोसेस किया कि कोर्ट ने उसको डिसोल्यूशन का ऑर्डर पास कर दिए। कोर्ट ने क्या करा कि भाई अब आप अपनी कंपनी को डिसॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अब जब कंपनी डिसॉल्व होगी तो एक रियलाइजेशन अकाउंट बनता है। तो रियलाइजेशन अकाउंट हम सीख कर आए, तो रियलाइजेशन अकाउंट में क्या होता है? एसेट को क्या किया जाता है? बेचा जाता है, है ना, और लाइबिलिटीज को पे ऑफ किया जाएगा। तो जो बेचकर पैसा आएगा तो कंपनी सबसे पहले लाइबिलिटी पे ऑफ करेगी। और सोलोमन ने कौन सा लोन दे रखा था कंपनी को? सिक्योर्ड लोन। तो इसका मतलब जब भी कंपनी वाइंडिंग अप होगी तो सबसे पहले रीपेमेंट किसको होगा? सोलोमन को। सोलोमन का लोन था ज्यादा, सोलोमन का लोन क्या था? ज्यादा, और कंपनी की जो रियलाइजेशन वैल्यू आई थी वो आई थी कम, तो, तो सारा पेमेंट किसको हो जाएगा? मैंने कहा वहाँ पे पाउंड चलते हैं, ठीक है, वहाँ की करेंसी क्या है? लंदन की करेंसी क्या है? पाउंड। पाउंड यानी कि कहाँ चलता है? ब्रिटेन में, और उसकी नाम होता है जीबीपी, ग्रेट ब्रिटेन पाउंड। क्या चलता है वहाँ पे? पाउंड चलता है, उसको बोलते हैं जीबीपी, ग्रेट ब्रिटेन पाउंड, ठीक है। मान लेते हैं कि सोलोमन ने बीस हजार पाउंड का लोन दिया था और एसेट को रियलाइज करके बारह हजार पाउंड आए, तो अभी अभी बताया सबसे पहले रीपेमेंट किसका होता है? सिक्योर्ड वालों का। और उसने सिक्योर्ड लोन कितने का दे रखा था? बीस हजार पाउंड का, और रियलाइज करके कितना पैसा आया? तो सारा का सारा पेमेंट किसको होगा? सोलोमन को। बाकी जो अनसिक्योर्ड लोग हैं, अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स, उनको कोई भी पैसा नहीं मिला होगा। तो जो अनसिक्योर्ड वाले लोग थे, जो अदर क्रेडिटर्स थे, उन्होंने कोर्ट में केस फाइल कर दिया। किसके नाम पर? सोलोमन कंपनी के नाम पर। अब जब ये केस सोलोमन कंपनी का वहाँ की कोर्ट में गया तो कोर्ट ने वहाँ पर एक ऑर्डर दिए। सबसे पहले तो उन्होंने कहा कि सोलोमन अपनी कंपनी को लोन कैसे दे सकता है, तो लॉ ने वहाँ पे ऑर्डर पास करा कि Solomon can do so. Solomon अपनी ही कंपनी को क्या दे सकता है? लोन दे सकता है, बिकॉज कंपनी अलग है और सोलोमन क्या है? अलग। तो वहीं से कॉन्सेप्ट जनरेट हो गया, कौन सा? सेपरेट लीगल एंटिटी का। ठीक है, क्लियर हो गई बात? ओके, जैसे लिखा है ना, ये बातें काल्पनिक हैं, इसका सत्य घटना से कोई आधारित नहीं है। तो ये केस तो सत्य है, लेकिन आपके ENTRANCE एग्जाम से इसका कोई रेलेवेंस नहीं है। बट ये कि अगर मुझे कुछ चीजें पता है तो मैं चीजें आपको शेयर करूँ। ठीक है, क्लियर हो गई बात?
चल अब आता है बेटा देखो वन पर्सन कंपनी। देखो ये बेटा ये जो, ये जो वन पर्सन कंपनी का कॉन्सेप्ट है ना, वन पर्सन कंपनी, ये बेटा ये इंप्लीमेंट हुआ है अभी 2013 के एक्ट से, यानी कि 2013 के एक्ट से पहले कोई भी सिंगल पर्सन अपनी कंपनी बना सकता था, उसको बोलते थे सोल प्रोपराइटर। क्या बोलते थे? सोल प्रोपराइटर, ठीक है। बट यहां पर कंपनी की बात चल रही है, तो 2013 के एक्ट ने वन पर्सन कंपनी भी बना दी। इसका सेक्शन कौन सा है? 2, clause 68 of the Companies Act 2013 states one person company is a company which has only one person as a member, यानी कि उसमें मेंबर कितना होगा? एक ही होगा। Rule 3 of the Companies Incorporation Rule 2014 provides that only an, N, only an Indian citizen resident in India can form one person company. यानी कि बेटा वन पर्सन कंपनी बनाने के लिए हमें क्या होना चाहिए? रेजिडेंट भी होना चाहिए और सिटीजन भी होना चाहिए। कहां का? इंडिया का। यानी कि इंडिया की नेशनैलिटी हमारे पास हो और हम कहां पर रिजाइड करते हो? इंडिया में ही रहते हो, है ना। दूसरा, ओके, दूसरा क्या है? Its paid up capital is not more than 50 lakh. बेटा ये क्लॉज अब भी है, ये क्लॉज अब भी है, यानी कि प्राइवेट कंपनी की, अ, वन पर्सन कंपनी की मैक्सिमम कैपिटल कितनी हो सकती है? 50 लाख, यानी कि 50 लाख से ज्यादा इसकी कैपिटल नहीं हो सकती। अगला, its average annual turnover should not exceed कितना? 2 करोड़। बेटा ये एवरेज एनुअल टर्नओवर पिछले 3 साल का, कितने साल का? पिछले 3 साल का एवरेज टर्नओवर 2 करोड़ से ज्यादा नहीं हो सकता। कैसे? पहले साल में कंपनी ने बिजनेस करा 70 लाख का, कितना करा? 70 लाख। दूसरे साल में करा 50 लाख का, ठीक है। नेक्स्ट ईयर में फिर करा उन्होंने 70 लाख का, तो बेटा कितना हो गया ये? 1 लाख, मतलब 190 लाख। 190 लाख का मतलब यानी कि क्या है, 2 करोड़ से क्या है, कम है, ठीक है। फिर आने वाले फिर अगले 3 साल में बिजनेस किया 70 लाख, 80 लाख, 70 लाख, ठीक है। तो बेटा कितना हो गया ये? यानी कि 2 करोड़ 20 लाख। 2 करोड़ कितना? 20 लाख। बेटा लेकिन इसके ऊपर एक रिस्ट्रिक्शन लगी हुई है, क्या? कि कितने का बिजनेस कर सकती है पिछले 3 साल में? एवरेज 2 करोड़ का बिजनेस कर सकती है। तो बेटा अब यहां पर एक लॉ अप्लाई हो जाएगा कि भाई आपको अपनी कंपनी को वन पर्सन का नाम खत्म करके इसे क्या बनाना चाहिए अब आपको? प्राइवेट कंपनी, क्योंकि धीरे धीरे अब आपकी कंपनी क्या हो रही है, ग्रो कर रही है, बड़ी हो रही है। तो इसलिए वन पर्सन खत्म करके इसे क्या बनाओ, प्राइवेट कंपनी बनाओ। तो 2 करोड़ की मैक्सिमम कैपिटल के, 2 करोड़ का मैक्सिमम टर्नओवर किसके ऊपर एप्लीकेबल है? वन पर्सन कंपनी के ऊपर, ठीक है, क्लियर है। अगला, it can not carry out for non banking financial investment activities, यानी कि ये एनपीओ पर्पस के लिए नहीं बनाई जा सकती, यानी कि इसका मेन एक ही चीज होगी प्रॉफिट कंसर्न, यानी कि पैसा कमाना। ये एनजीओ के लिए, एनपीओ के लिए इसको फॉर्म नहीं किया जाएगा। क्लियर है, यहां तक बात सबको समझ में आ गई? हाँ
ये आपने सत्तर लाख पचास लाख सत्तर लाख करके आपने एक सौ नब्बे लाख कर दिया, लेकिन वो तो एवरेज कह रहा है।
तो तीन साल का एवरेज,
हाँ तो उन्नीस बटे तीन हो जाएगा ना ये तो, मतलब एक सौ नब्बे
तीन साल का एव-, तीन साल का एवरेज का मतलब ये है कि तीन साल में ऑन एन एवरेज कितने का बिजनेस होना चाहिए? दो करोड़ का।
दो करोड़ से कम का।
ठीक है, ठीक है, तीन साल में।
हाँ दो करोड़ का।
ये एवरेज का मतलब यहां पे वो नहीं है कि एवरेज तीन से डिवाइड करोगे, ऑन एन एवरेज आपका तीन साल में कितने का बिजनेस होना चाहिए? दो करोड़ तक का बस। हाँ बोलो।
सर जैसे सर ये वन पर्सन कंपनी है तो सर ना ही ये जब तक दो करोड़ जब जब तक इनका दो करोड़ तक का बिजनेस है तो ना ही सर ये पब्लिक हुई ना प्राइवेट हुई, तो सर फिर ये कैसे ये किस पे आएगी?
हम्म, तो ये वन परसेंट कंपनी है,
अच्छा ये अलग ही अलग वो हो गया।
अलग ही पार्ट है, ठीक है। तुम्हारा दिल चाह रहा था सवाल पूछने का ऐसे ही बस, तो तुमने पूछ लिया हमसे सवाल।
अरे सर मतलब।
हाँ मैं वही कह रहा हूँ, मतलब कभी कभी मैं कहता हूँ ना पूछ लो कुछ नहीं आ रहा, तो तुमने ऐसे पूछ लिया, ठीक है, बाकी सवाल नहीं था ये कुछ भी। बताओ बेटा यहां तक सबको क्लियर है? ठीक है, तो अभी तक बात होगी बेटा कंपनीज के रिगार्डिंग, है ना। तो आज की क्लास में यहीं तक रहने देते हैं, बाकी नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है, ओके।